इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के सबसे बड़े अस्पताल PMCH से निकल करके आ रही है। आपको बताते चले कि PMCH में आग लग गई है। बताते चले कि इमरजेंसी वार्ड के सामने सर्जिकल स्टोर में आग लगी है। हालांकि अभी तक ये जो पूरा का पूरा मामला खुलकर नहीं सामने आया कि आग किस वजह से लगी है, लेकिन अग्निशमन के विभाग की टीम वहां पर पहुंच गई है। छह गाड़ियां यानी दमकल की छह गाड़ियां वहां पर आग बुझाने का प्रयास कर रही है और भी गाड़ियां वहां पर पहुंच रही हैं। हम तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से PMCH में आग लगी है। हालांकि वहां पर हड़कंप मच गया जब इस तरीके की घटना हुई, आग लगा तो PMCH के अंदर अफरा तफरी का माहौल मच गया। तमाम लोगों को इधर से उधर शिफ्ट किया गया। हम तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पर किस तरीके से PMCH के अंदर जो है आग लग गई है और वहां पर तुरंत ही यानी अभी तक जो है खुलासा नहीं हुआ, किसी प्रशासन के लोग, किसी अधिकारी ने अभी इस पर चुप्पी साधी है। कोई अधिकारी अभी तक नहीं बताया है किस वजह से आग लगी है। आपको बताते चले कि लगातार जो है मौसम खराब है, लेकिन उसके बाद भी PMCH में आग लग गया है। किस वजह से आग लगी है इसका खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन बड़ी खबर बता रहे हैं कि PMCH में आग लग गई है, वो भी इमरजेंसी वार्ड के सामने सर्जिकल स्टोर रूम में जहां रखा जाता है, सामान रखा जाता है, जो दवा के जो भी चीज़ें हैं रखी जाती है, वहां पर आग लगा है। किस वजह से आग लगा है इसकी कोई अभी पुष्टि नहीं कर पाया, लेकिन वहां पर अग्निशमन विभाग की तरफ से लगातार कार्रवाई किया जा रहा है। आग बुझाने का प्रयास जारी है और आग पर कंट्रोल भी पा लिया गया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर में किस वजह से आग लगी। हालांकि ये पूरा का पूरा मामला जो है जांच के बाद पता चलेगा, लेकिन इस वक्त जो है पटना के यानी PMCH में आग लगी है और आग जो है इमरजेंसी वार्ड के सामने लगी, जिसकी वजह से पूरा PMCH में हड़कंप मच गया और छह गाड़ियां, दमकल की छह गाड़ियां वहां पर आग बुझाने का काम कर रहे हैं। और भी जो अग्निशमन विभाग की तरफ से गाड़ी वहां पर जा रही है, तमाम जो टीम है वहां पर अग्निशमन की टीम जो है वहां पर पहुंची हुई है। लगातार जो है आग बुझाने का प्रयास अभी भी जारी है, कंट्रोल कर लिया गया है, लेकिन एक बड़ी वजह है कि आखिर में किस वजह से आग लगी है, इस जब जांच होगा कि आखिर में लापरवाही किसकी थी कि मौसम खराब होने के बावजूद भी आखिर में PMCH में आग कैसे लगी, क्या शॉर्ट सर्किट हुआ या किस वजह से आग लगी है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अभी की बड़ी खबर हम बता रहे हैं कि PMCH में आग लगी है और वहां पर तमाम जो अग्निशमन विभाग की जो टीम है पहुंची हुई, आग बुझाने का प्रयास किया जा रहा है, आग पर कंट्रोल पा लिया गया है। लेकिन जिस तरीके से आग लगी है इसका जांच होगा और आगे क्या कुछ निकल करके आता है, किस वजह से आग लगी, वो भी हम आपसे रूबरू होंगे।